नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कल कहा था कि 14950 के ऊपर जैसे ही निफ्टी जाए तो आपने 15,000 की कॉल लेनी है, 15,000 की कॉल लेनी, तो वही ली और हमें 15,050 तक का लेवल मिला। हालांकि 15095 का मैंने टारगेट दिया था और वो हासिल नहीं हो कोई, क्योंकि कारण कुछ ऐसे हैं। कारण क्या है मेन कि जो कोरोना वायरस के केसेस बढ़ रहे हैं वो है, दूसरा महंगाई है, तो उस वजह से मार्केट ऊपर उठ नहीं पा। तो वैसे तो टेक्निकली मार्केट ठीक, पर जो न्यूज़ फ्लो चल रहा है इस टाइम, तो उस वजह से मार्केट में प्रेशर आ। तो ऐसे ही बैंक निफ्टी में मैंने कहा था कि 34900 के नीचे पुट बाय करनी है, तो पुट बाय की और हमें प्रॉफिट हुआ और 34745 तक का हमें टारगेट भी मिला। तो इस तरह से जो NIFTY BABA चैनल से जुड़े होते हैं उन्हें डेली प्रॉफिट होता है। और जो दर्शक हमारे आज नए जुड़े हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं और नीचे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है वो जरूर क्लिक करें, तो उससे आपको डाउ फ्यूचर के अकॉर्डिंग सुबह सुबह ये भी पता चलता है कि मार्केट कैसे। और जिन्होंने नया डीमैट अकाउंट खोलना है तो नीचे एलिस ब्लू और, अ, एंजल ब्रोकिंग के लिंक दिए हैं, तो वहां से आप डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, हमने तीन स्टॉक दिए थे कल। पहला था हिंडाल्को। हिंडाल्को जहां कहा था कि 334 के ऊपर लेना है, तो इसमें तो हमारा स्टॉप लॉस ही हिट हुआ। और टेक महिंद्रा इसमें ये ठीक 1023 पे ही ओपन हुआ और हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट मिला 1044। तो इस तरह से हमें लगभग 20-22 पॉइंट का इसमें भी हुआ। और तीसरा है एम एंड एम, ये भी हमें 843 से मिला और ये तकरीबन पहले तो 856 तक भी गया, अगर किसी ने अगर 846 के पास लिया है तो वैसे अगर यहाँ से भी लगाएं 844 से जगह किसी ने लिया है तो फिर भी हमें 851 तक के टारगेट, तो हमें 6 पॉइंट का प्रॉफिट हमें यहाँ पर भी। तो इस तरह से इन तीनों स्टॉक से 20-25 का प्रॉफिट हो गया। अब जो अगले कल के लिए तीन स्टॉक लेके आए हैं, सबसे पहले रैमको सीमेंट। रैमको सीमेंट 991 और 995 के पास अगर मिले तो बाय करना है। स्टॉप लॉस आपने लगाना है 987 और ऊपर के टारगेट रहेंगे 1005 और 101। दूसरा जो स्टॉक है वो है अदानी पोर्ट। अदानी पोर्ट को ही आपने 709711 के आसपास लेना है और ऊपर के टारगेट 722 और 739, 756 और 759 तक के मिल सकते हैं। और नीचे जो स्टॉप लॉस लगाना है वो आपने लगाना है 705 का। इसमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट आ चुकी है, तो अब लगता है कि ये थोड़ा रिकवर। तीसरा है बंधन बैंक। बंधन बैंक में काफ़ी गिरावट आ चुकी है, ये इसके भी रिकवर होने के चांस हैं। 335, 337 के आसपास अगर मिले तो बाय कीजिए।
और नीचे स्टॉप लॉस 330 का लगा दीजिए। और जैसे कि मैंने हमेशा बताया, अगर इस लेवल के मिले तब या इसके ऊपर मिल जाए तब भी बाय करना है, चाहे कोई भी स्टॉक में हमेशा बताऊं तो ये हमेशा कंसीडर कीजिए कि ऊपर के लेवल के ऊपर भी अगर गैप अप मिले तो 342 के मान लीजिए ऊपर खुलता है 343 344, तो वहाँ से भी लीजिए और ऊपर 346, 351 और 355 तक के टारगेट मिल सकते। अब हम आते हैं बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी में आपने कल क्या करा, अब ये देखिए इसके डेली चार्ट पर आते हैं। देखिए बैंक निफ्टी का जो 50 डैम है, ये देखिए 50 डैम है एग्जैक्टली 34186। तो आपने कल ध्यान रखना है और मुझे ऐसे लग रहा है कि मार्केट अब 50 डैमा को टच करना है, तो इसलिए मार्केट धीरे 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 नीचे जा रही है। तो कल अगर ये 34646 को तोड़े तो आपने पुट बाय करनी है चौंतीस छः सौ की और सीधा टारगेट 50 डेमा रहेगा। 50 डेमा एग्जैक्टली है 34167 और मैंने जो लेवल लगाया वो है 34186। तो आपने 34186 को ही टारगेट बनाना है अपना 50 डेमा को, और 50 डेमा जैसे ही आए तो साथ के साथ आपने 34200 की कॉल भी और वापस फिर Nifty sorry bank Nifty recover और वापस जो टारगेट रहेंगे वो आपकी स्क्रीन पर है, ये वाले, ये नोट कर लीजिए 34646, 34900, 35065, 35358 और 35600 तक बैंक निफ्टी एक सांस में रिकवर भी हो सकती है, ये मैं आपको पहले बताते चलूं। और नीचे आपने 34646 जैसे ही ये लेवल टूटे तो आपने पुट लेनी है चौंतीस छः सौ की और टारगेट चौंतीस एक सौ छियासी। ये मैंने हिंदी में बता दिया और इंग्लिश में। अब सेकंड इंडिया विक्स 20.119, तो ये बुल्स के फेवर में है। और अगर पुट कॉल रेशियो देखें तो निफ्टी की जो पुट कॉल रेशियो 0.91, ये भी बुल्स के फेवर में है। ऑप्शन चेन देखें तो इसमें बेरिश ज़्यादा लग रही है, बुलिश कम लग रही है। वो क्यों? अगर हम कॉल्स को देखें तो कॉल में बत्तीस लाख, आठ लाख, अट्ठाईस लाख, पंद्रह हज़ार, पंद्रह पचास, पंद्रह एक सौ पर काफ़ी ज़्यादा हैवी कॉल राइटिंग है। और इधर अगर पुट में देखें तो कोई इतनी खास नहीं है। ये देखिए चौदह नौ सौ पर सिर्फ चौदह लाख, चौदह आठ सौ पर सिर्फ पंद्रह लाख, उसमें भी पुट राइटर निकल रहा है, माइनस हो रहा है। और अगर one four nine double zero पर भी अगर कॉल राइटर कोई ऐड हुआ है तो सिर्फ थ्री लाख एट्टी थाउजेंड, कोई ख़ास नहीं। तो इससे ये ऑप्शन चेन ये दिखा रही है कि मार्केट नीचे की ओर जाएगी। और अब हम आते हैं चार्ट पर। अब चार्ट पर देखिए, ये है हमारा डेली चार्ट। देखिए इसका जो 50 डैम है, हुआ क्या था फ्राइडे को, जो 50 डैमा था, जैसे कि मैंने उस दिन भी कहा था कि 14709, 14710, 14724 इस जोन में निफ्टी का हमारा टारगेट था पुट, पर वो मिला नहीं। उससे पहले ही 14750 से ये बाउंस बैक हो गया। तो ये एक निशानी होती है कि अभी भी फिर से कसर रह गई है थोड़ी, और जब तक ये 50 डैमा को टच नहीं कर लेती निफ्टी तब तक ये अच्छी तरह से रिकवर नहीं हो। तो यही कारण है कि फिर से ये डाउन क्यों होता है ऐसा, क्योंकि जिन्होंने ये सोच रखा है कि हम 50 डेमा पर ही माल खरीदेंगे, स्टॉक्स खरीदेंगे, तो वो अपने पैसे को अभी भी संभाल कर बैठे हैं, तो वो मार्केट में पैसा नहीं आ रहा है। तो असली बाइंग तभी आएगी जब अगर एक बार 50 डेमा लगे। तो ऐसा लग रहा है कि निफ्टी भी 50 डेमा की ओर जा रही है, पर फिर भी हम प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग चलेंगे। अब प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग अभी बताते हैं इसमें। देखिए कल फिर अगर 14950 के ऊपर निफ्टी मिले और जाए तो आपने फिर से 15,000 की कॉल लेनी है और टारगेट फिर से यही स्क्रीन वाले रहेंगे 15023, 15095, 15192 और 15217। और जैसे ही 15217 आए तो आपने फिर से पुट लेनी है और फिर नीचे के टारगेट। और अब नीचे की ओर बता दें, अगर मान लीजिए निफ्टी कल 14,900 के नीचे खुली, 14900 के नीचे खुली, तो आपने पुट ही लेनी है, वो लेनी है 14900 की। नीचे के टारगेट रहेंगे 14850, 14774, 14724 और 50 डेमा 14710। और वैसे एग्जैक्टली 50 डेमा 14717 आ रहा है 14717, और मैं आपको कहूँगा कि 14724 पर ही जैसे ही आए निफ्टी तो अपना प्रॉफिट बुक कर ले। तो ये थे दोनों तरफ। और बैंक निफ्टी में दोनों तरफ की ट्रेड रहेगी, वो भी एक बार बता दें। मैंने नीचे की बताई क्योंकि मुझे लग रहा है कि मार्केट नीचे जाएगी, तो ऊपर का भी बता देते हैं। ऊपर की ओर अगर मार्केट 35065 को क्रॉस करे तब आपने कॉल लेनी है 35,000 की। ऊपर के टारगेट 35358, 35600, 36,000 और 36404। देखिए इसके चांस मुझे बहुत कम लग रहे हैं, बुल्स मार्केट के ऊपर के, नीचे के चांस ज़्यादा लग रहे हैं। तो इस हिसाब से आपने ट्रेड करनी है। ट्रेड जब भी करनी है स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाने हैं। बैंक निफ्टी में 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखें और निफ्टी में जो पिछला लेवल है होता है उसका स्टॉप है। जैसे मैंने अभी अभी जैसे आपको बताया कि अगर आपने, ये मैं पक्के तौर पर आपको बता रहा हूँ हर चीज़ ताकि आपको बार बार समझाने की ज़रूरत ही ना पड़े मुझे। जैसे 14900 के आप के नीचे आपने पुट बाय की 14900, तो आपका स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए? स्टॉप लॉस होना चाहिए 14950, क्यों पिछला लेवल ये दिखाई दे रहा है ना आपको स्क्रीन पर। तो ये अगर मान लीजिए आपने 14950 के ऊपर कॉल ली है तो आपका स्टॉप लॉस क्या होगा 14900, मतलब जो पिछला लेवल है वो आपका स्टॉप लॉस है। ऐसे ही जैसे 15217 पे आप पुट लेंगे तो आपका पिछला लेवल कौन सा है, स्टॉप लॉस 15254। तो उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।